देश के प्रधानमंत्री पटना आकर दो दो बार रुक रहे हैं, ये खुद में आशंका पैदा कर रहा है कि आखिर क्या कारण है। क्या बिहार में साफ हो गई एनडीए, यूपी में हाफ हो गई एनडीए? तेजस्वी यादव इस बात को बार बार दोहरा रहे हैं।
जहाँ तक बात आज hajipur के चुनाव के की बात है, तो मैं पूरे एश्योरिटी के साथ आपको बता दूं कि जो hajipur की जनता का जो मूड है वो पूरी तरीके से माननीय श्री chirag paswan जी के पक्ष में था।
क्या इस बार लवकुश बिहार के अन्य सीटों की तरह कहीं hajipur hajipur पर भी खेल तो नहीं कर दिए हैं?
देखिए, ऐसी ही बातें लगभग 2019 के लोकसभा चुनाव में भी हो रही थी, जब हम माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में लड़ रहे थे। क्या इन्होंने विपक्ष में सकारात्मकता दिखाई है? क्या इन्होंने क्या सकारात्मक विपक्ष की भी भूमिका निभाई? नहीं निभाई। ये तो खुद मतलब बिखरे पड़े हैं 2014 से। खुद इनके नेता जिनके नेतृत्व में ये लोग कथित रूप से लड़ रहे हैं, पता नहीं ये लोग श्रीमान राहुल गांधी जी को अपना नेता मान भी रहे हैं कि नहीं मान रहे हैं। अगर उनकी बात की जाए तो उनका बिहार में कितना दौरा है। तो, तो इसमें आने की वजह से अब कोई नेता क्या अपनी जनता से मिलने नहीं आएगा? इसमें कहाँ से बात हो गई कि कोई हाफ हो गया कोई साफ हो गया? जो बोल रहे हैं पहले वो अपने अंदर झांक के देखे कि वो हाफ हो गए कि वो साफ हो गए। तो ये पूरी तरीके से भ्रमित करने।
hajipur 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 पर एक और अंतिम सवाल रहेगा राहुल जी, कोई किसी तरह का डर कि hajipur में फंस सकता है, लटक सकता है, कुछ हो सकता है? देखिए, पांचवें चरण का मतदान जो है वो अब लगभग संपन्न हो चुका है। hajipur में आज मतदान हुआ है। chirag paswan की किस्मत दांव पर लगी हुई है। वो hajipur जिसने चिराग के पिता रामविलास पासवान को नेता बनाया, केंद्र में कई बार मंत्री बनाया और आठ बार सांसद भी बनाया, उसी hajipur से रामविलास पासवान भी दो बार चुनाव हार चुके हैं। दस बार चुनाव लड़े, आठ बार जीते, दो बार हारे हैं। आज क्या हुआ है? chirag paswan के पक्ष में कितने मत पड़े हैं? क्या chirag paswan ये सीट निकालेंगे? क्या जातीय समीकरण में कहीं शिवचंद्र राम आगे तो नहीं निकल गए? इस तरह की चर्चाएं हो रही हैं। हमारे साथ लोजपा रामविलास के युवा नेता Rahul Sahay मौजूद हैं, hajipur से ही हैं, मतदान करके आज आए हैं। क्या राहुल जी, कैसा रहा मतदान? पहले तो आज लोकतंत्र का सबसे बड़ा पर्व, chirag paswan बार बार इसकी जिक्र करते हैं कि सबसे बड़ा पर्व हम लोग मना रहे हैं लोकतंत्र का। hajipur में कैसा माहौल देखने को रहा? मतदाताओं में जोश दिखा, मौसम भी आज गर्मी है लेकिन हवा भी बह रहा है, किस तरह का माहौल दिखा सर hajipur में?
देखिए, निश्चित रूप से जो ये हम लोग चुनाव में हैं, ये विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र है भारत, और जितने भी लोग इसमें भागीदारी लेते हैं चुनाव में, चाहे वो नेता हो चाहे वो महान जनता हो, सबसे पहले तो मैं उनका धन्यवाद देना चाहता हूँ। जहाँ तक बात आज hajipur के चुनाव के की बात है, तो मैं पूरे एश्योरिटी के साथ आपको बता दूं कि जो hajipur की जनता का जो मूड है वो पूरी तरीके से माननीय श्री chirag paswan जी के पक्ष में था। यूं कहें कि पूरा hajipur आज के दिन में चिरागमय हो चुका था। मैंने भी विगत कुछ दिनों पहले हाजीपुर में विभिन्न स्थानों का, जैसे कि सुभाष चौक हो गया, हथसारगंज हो गया, कोन्हारा घाट हो गया, दिग्घी कला हो गया, इन क्षेत्रों का भ्रमण किया था और जैसे जनता का आशीर्वाद हमें मिल रहा था वो आज चुनाव में भी हमें मतदान में देखने को मिला है। तो पूरी तरीके से, जिस तरीके से हाजीपुर की महान जनता निरंतर हमें आशीर्वाद देते आई है, इस बार के चुनाव में भी आशीर्वाद दी है। वोटिंग होने दीजिए, सारी चुनावी, सारी जातीय समीकरण धरी की धरी रह जाएंगी और इस बार फिर से एनडीए जो है और हमारे नेता माननीय श्री chirag paswan जी 40 के 40 सीटें डिलीवर बिहार से करेंगे।
नहीं नहीं, एक सवाल ये भी है राहुल जी, आप लोग तो 40 का 40 जीत ही रहे हैं, जिता रहे हैं, बीजेपी के लोग भी कह रहे हैं, आपके नेता भी इस बात को बार बार दोहराते हैं, लेकिन हाजीपुर में एक सवाल बना हुआ था कि इस बार कुशवाहा, मतलब लवकुश कह लीजिए, कुशवाहा कुर्मी और उसमें धानुक भी आप जोड़ लीजिए, अति पिछड़े समाज से आते हैं, वो इस बार बिहार में एनडीए की तरफ टर्नओवर नहीं हो रहे थे और हाजीपुर में बड़ी संख्या में आपको ये वोटर मिलेंगे, धानुक भी मिलेंगे और लवकुश तो हैं ही। क्या इस बार लवकुश बिहार के अन्य सीटों की तरह कहीं hajipur hajipur पर भी खेल तो नहीं कर दिए हैं?
देखिए, ऐसी ही बातें लगभग 2019 के लोकसभा चुनाव में भी हो रही थी, जब हम माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में लड़ रहे थे। इसी तरीके से जातीय समीकरण पेपर में बनाई जा रही थी और इसी तरीके से <laughs> एनडीए को बहुत कम सीटें दे रही थी, लेकिन जब चुनाव का नतीजा आया तो सारी जातीय समीकरण धरी की धरी रह गई। मैं एक चीज़ आपकी, आपको मैं बता दूं दीप जी, ये जो जातीय समीकरण जो है ना, इसे सिर्फ बिहार में कुछ ज़्यादा ही फोकस किया जाता है। धर नहीं, ऐसा है नहीं, अब नब्बे का दशक नहीं है, एक ज़माने में हुआ करता था।
क्योंकि होता भी है यहाँ पर।
मैं ये नहीं कहता हूँ कि लोगों की संवेदना या लोगों की लॉयल्टी अपने जात के प्रति नहीं है, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ, लेकिन आज जातीय मुद्दा जो है ना, वो एक सेकेंडरी फैक्टर रह गया है चुनाव में, प्राइमरी फैक्टर नहीं है। प्राथमिकता ये नब्बे के दशक में होती थी, बिहार नब्बे से काफ़ी आगे बढ़ चुका है। आज मूलभूत चीज़ों पे जनता जो है वो अपना मत देती है। आज के आज के दिनों में बिहार की जनता को अपने मत का इम्पोर्टेंस पता है, उन्हें पता है कि ये एक मत से केंद्र में जो नीतियां बनती हैं वो उनके रोज़मर्रा के जीवन पे असर करती है और कोई भी व्यक्ति सत्ताधारी पक्ष को ही वोट देना चाहता है। विपक्ष में जो नेता हैं आज महागठबंधन में, ये 2019 से हैं इंडिया अलायंस वाले, क्या इन्होंने विपक्ष में सकारात्मकता दिखाई है? क्या इन्होंने क्या सकारात्मक विपक्ष की भी भूमिका निभाई? नहीं निभाई। ये तो खुद मतलब बिखरे पड़े हैं 2014 से। आप ही बताइए, अभी आज लोकसभा चुनाव संपन्न हुआ हाजीपुर का, और जैसे हमारे नेता माननीय श्री chirag paswan जी ने भी इस बात को उछाला था कि इतने दिनों में इंडी अलायंस का कोई भव्य आयोजन भी आपको होते हुए दिखा। खुद इनके नेता जिनके नेतृत्व में ये लोग कथित रूप से लड़ रहे हैं, पता नहीं ये लोग श्रीमान राहुल गांधी जी को अपना नेता मान भी रहे हैं कि नहीं मान रहे हैं। अगर उनकी बात की जाए तो उनका बिहार में कितना दौरा है। तो पूरी इंडी अलायंस जो थी वो चुनाव से पहले ही अपनी शिकस्त मतलब जो है वो एक्सेप्ट कर चुकी थी। इनके पास कोई एजेंडा था नहीं, क्योंकि इन्होंने पाँच छः वर्षों में जब ये विपक्ष में भी रहे तो एक सकारात्मक विपक्ष की भूमिका जैसे मैंने कहा इन्होंने नहीं की है। ये लोग सिर्फ अपना सीबीआई ईडी केस में ही उलझे रहे। तो जनता भी देख रही है। और इसी तरीके से मैं कह रहा हूँ कि जातीय समीकरण एक फैक्टर है, लेकिन इतना भी फैक्टर नहीं है जितना मीडिया में उछाला जाता है। इस बार पूरी कर्मठता से और चट्टानी एकता के साथ पूरे बिहार की जनता ने अपने सुनहरे भविष्य और सशक्त बिहार के लिए वोट किया है। और इसलिए हम लोग कह रहे हैं कि एनडीए को 40 की 40 सीटें आएंगी, आप रिजल्ट अनाउंस होने दीजिए।
नहीं, आप कह रहे हैं कि राहुल गांधी का दौरा नहीं हुआ, उतना भव्य आयोजन <clears throat> इंडिया गठबंधन की तरफ से नहीं हुआ, लेकिन प्रधानमंत्री को क्या मजबूरी है? देखिए आज आज 20 तारीख है और आज फिर नाइट स्टे है प्रधानमंत्री का, राजभवन में रुकेंगे। ये 13 तारीख को हुआ, मतलब एक सप्ताह के अंदर देश के प्रधानमंत्री पटना आकर दो दो बार रुक रहे हैं। ये खुद में आशंका पैदा कर रहा है कि आखिर क्या कारण है? क्या बिहार में साफ हो गई एनडीए, यूपी में हाफ हो गई एनडीए? तेजस्वी यादव इस बात को बार बार दोहरा रहे हैं।
देखिए, माननीय श्री प्रधानमंत्री जी भारत के प्रधानमंत्री हैं और ऐसा नहीं है कि बिहार का दौरा उनका ये पहली बार हुआ है। वो अपने दौरे के लिए जाने जाते हैं और सिर्फ बिहार नहीं पूरे देश में उनका आ, सालों भर जनसंपर्क बना रहता है। अब निश्चित रूप से अभी हम चुनाव के दौर में हैं तो माननीय प्रधानमंत्री जी का एक नेतृत्व अपनी पार्टी के तरफ और अपने गठबंधन के तरफ भी बनता है। वो प्रधानमंत्री हैं लेकिन साथ ही साथ वो हमारे गठबंधन के सर्वोच्च नेता भी हैं। तो इसमें आने की वजह से अब कोई नेता क्या अपनी जनता से मिलने नहीं आएगा? इसमें कहाँ से बात हो गई कि कोई हाफ हो गया कोई साफ हो गया? जो बोल रहे हैं पहले वो अपने अंदर झांक के देखे कि वो हाफ हो गए कि वो साफ हो गए। क्या उनका इस बार एजेंडा था? इस बार बेरोजगारी पे बात कर रहे हैं, बेरोजगारी को उन्होंने जुमला बना के रखा हुआ है।
नौकरी, बेरोजगारी पर बात कर रहे हैं तेजस्वी यादव।
आप बताइए, आज एनडीए, आज जो हमारे एनडीए में जो सरकार है उनकी कितनी नीतियां हैं आप बताइए। रोड्स बन रहे हैं, अटल टनल बन रहा है, तो अटल टनल बन रहा है तो उसमें क्या बिहार के इंजीनियर, बिहार के मजदूर काम नहीं कर रहे हैं? केंद्र के कितने सारे प्रोजेक्ट्स हैं जो आज के दिनों में चल रहे हैं, बिना केंद्र के प्रोजेक्ट चले हुए आज आपको नया नया फ्लाईओवर और नया नई सड़कें आपको देखने को मिलती हैं। ये सड़कें, ये फ्लाईओवर कौन बनाता है? प्रधानमंत्री खुद आके बनाते हैं क्या? वो तो जॉब क्रिएट कर ही रहे हैं। तो कहाँ बेरोजगारी के लिए? देखिए जिनमें
नहीं, सरकारी नौकरी की बात हो रही है।
देखिए सरकारी नौकरी की अगर मैं बात कहूँ तो अगर यथार्थ स्थिति में बात कीजिएगा तो किसी ज़माने में पूरी जनता को सरकारी नौकरी नहीं मिला है। हमारे पहले के जनरेशन को भी देखिएगा, वहाँ पे भी ऐसा नहीं है कि सब लोग को सरकारी नौकरी थी, और वैकेंसी तो निकल ही रही है, वैकेंसी तो निकल ही रही है। तो इसमें झूठ मूठ का जो गठबंधन है वो एक भ्रमण भ्रमित करने की कोशिश बार बार करते रहती है और बिहार की जनता इस बात को देख रही है। आज ही बताइए, बिहार के कितने सारे युवा हैं जो बाहर काम कर रहे हैं, वो कहाँ काम कर रहे हैं फिर? अगर रोज़गार नहीं है, अगर उनके पास रोज़गार की साधन नहीं है तो कहाँ से लोग एमबीए करा रहे हैं, क्यों फिर लोग इंजीनियर करा रहे हैं? वो युवा कहाँ जाके एब्जॉर्ब हो रहे हैं? कहीं ना कहीं तो एब्जॉर्ब हो रहे हैं ना। अब माननीय प्रधानमंत्री की जिम्मेवारी पूरे भारत की है, तो बैंगलोर में भी जॉब है, गुड़गांव में भी जॉब निकल रहा है, वहाँ लोग जा तो रहे हैं, तो कैसे रोजगार नहीं है? ये कहिए कि माननीय तेजस्वी जी ही जब उप मुख्यमंत्री रहे तो उन्होंने कौन सा रोजगार सृजन किया? उन्होंने कोई रोजगार सृजन तो नहीं किया।
पाँच लाख नौकरी देने का बात होता है।
जो लंबित बहाली थी, जो लंबित, मैं फिर से कह रहा हूँ, कोई एक साल का वो रोजगार नहीं था, जो लंबित बहाली थी उसको उन्होंने और श्रीमान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने भरने का काम किया, वो भी पाँच लाख नहीं था, समवेयर अराउंड अढ़ाई लाख के लमसम में है। तो उन्होंने कोई नया रोजगार तो सृजन नहीं ना कर दिया। जब उप मुख्यमंत्री थे तो कोई कंपनी को तो बुला के उन्होंने इन्वेस्टमेंट तो नहीं गिरवा दिया बिहार में। चार हज़ार पाँच हज़ार करोड़ का इन्वेस्टमेंट गिरवा देते तब ना बात होती कि हाँ भाई इनके टाइम पीरियड में ये गए जाके निवेशक से मिले और इन्वेस्टमेंट्स कराया। तो सृजन तो इन्होंने किया नहीं है, तो कहाँ से इन्होंने रोजगार दिया? तो ये पूरी तरीके से भ्रमित करने
hajipur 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 पर एक और अंतिम सवाल रहेगा राहुल जी, कोई किसी तरह का डर कि hajipur में फंस सकता है, लटक सकता है, कुछ हो सकता है?
नहीं, कोई डर कहीं से नहीं है। hajipur की महान जनता पूरी तरीके से हमारे साथ है। और जैसा मैंने आपको कहा कि मैं खुद विगत सात आठ दिनों पहले hajipur के कई क्षेत्र कई क्षेत्रों में भ्रमण किया हूँ। इस बार तो ये माना जा रहा है कि हमारे नेता माननीय श्री chirag paswan जी, आदरणीय रामविलास पासवान जी का भी रिकॉर्ड जो है वो तोड़ने वाले हैं। आप नतीजा आने दीजिए, सारी जातीय समीकरण और सारा भ्रमित करने का एजेंडा विपक्ष का धरा का धरा रह जाएगा, जिस तरीके से 2019 में हुआ था।
चलिए, तो चार जून का इंतजार है। आज मतदान हो गया बिहार की पांच सीटों पर, चाहे मधुबनी हो, सारण हो, सीतामढ़ी हो या फिर hajipur ही क्यों ना हो। अब चार जून को ये hajipur की जनता तय कर दी है कि कौन जीत रहा है, हार रहा है। लेकिन चार जून को ये स्पष्ट हो जाएगा कि चिराग जीत रहे हैं तो कितने मार्जिन से जीत रहे हैं, क्या सच में रामविलास पासवान का रिकॉर्ड टूटेगा, जिस बात की चर्चा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी की, जिस बात की चर्चा उनकी पार्टी भी कर रही है, जिस बात की चर्चा chirag paswan भी करते रहे हैं, या शिवचंद्र राम इस बार बाजी मार जाएंगे। सबको इंतजार है चार जून का। फिलहाल इस चर्चा में इतना ही। मेरा नाम उदीप तारन है, बहुत बहुत शुक्रिया।